हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है Saurav Classes. आज मैं B.A Sem-6 के सब्जेक्ट कोड Cc-13 एवं आधुनिक भारतीय इतिहास का काफ़ी महत्वपूर्ण विषय उग्रवादियों का उदय अथवा अतिवादी राजनीति, जिसको हम लोग Rise Of Extremism और रेडिकल पॉलिटिक्स भी कहते हैं। तो चलिए बिना समय गंवाए हम अपने इस विषय को प्रारंभ करते हैं। 19वीं शताब्दी के अंतिम अथवा 20वीं शताब्दी के आरंभिक वर्षों में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में एक नए और तरुण दल का उदय हुआ, जो पुराने नेताओं के आदर्शों तथा ढंगों का कड़ा आलोचक था। ये क्रुद्ध तरुण लोग, एंग्री यंग मैन, चाहते थे कि कांग्रेस का ध्येय स्वराज्य होना चाहिए, जिससे वे आत्मविश्वास और आत्मनिर्भरता से प्राप्त करें। इस दल के पुराने इस दल को पुराने उदारवादियों की तुलना में उग्रवादी कहते थे। कांग्रेस में फूट की प्रक्रिया उस समय आरंभ हुई जब लोकमान्य तिलक का समाज सुधार के प्रश्न पर उग्रवादी दल अथवा सुधारकों से झगड़ा हुआ। जुलाई अठारह सौ पंचानवे में तिलक और उसके सहयोगियों ने पुनः सार्वजनिक सभा में रानाडे और गोखले के अधिकार को चुनौती देकर उसे समाप्त कर दिया और गोखले ने एक और पृथक राजनीतिक संगठन दक्कन सभा स्थापित कर ली। तिलक ने गोखले की राष्ट्रीय राजनीति में क्षमा याचना के प्रश्न पर एक कच्चा नरकट कहकर बदनाम किया। वास्तव में तिलक समकालीन कांग्रेसी नेताओं से भिन्न मिट्टी के बने थे। वह सरकार की आलोचना में बहुत स्पष्ट वक्ता थे और अपने विश्वासों के लिए बलिदान करने को उद्यत थे। वह पहले कांग्रेसी नेता थे जिन्होंने देश के लिए कई बार जेल की यात्रा की। अठारह सौ बिरासी में उन्होंने सरकार के कोल्हापुर के महाराज से बर्ताव पर बहुत बड़ी, बहुत कड़ी भाषा का प्रयोग किया और चार मास का कारावास भोगा। अठारह सौ संतानवे में पुनः उन्हें सरकार के विरुद्ध असंतोष फैलाने के लिए अठारह मास का कड़ा कारावास दिया गया। दिसंबर अठारह सौ संतानवे में अमरावती में हुए कांग्रेस अधिवेशन में तिलक के सहयोगियों ने एक प्रस्ताव पारित करवाने का प्रयत्न किया जिसमें तिलक की मुक्ति की मांग की थी। उदारवादी दल के लोगों ने इसकी अनुमति नहीं दी। इसी प्रकार मद्रास अधिवेशन अठारह सौ अंठानवे में तिलक की श्लाघा करने का प्रस्ताव भी उदारवादी दल वालों ने पारित नहीं होने दिया। अगले वर्ष लखनऊ अधिवेशन में जब तिलक ने बंबई के गवर्नर की निंदा करने का प्रस्ताव रखा तो वह भी उदारवादी दलों ने पारित नहीं होने दिया। अब यह स्पष्ट था कि उदारवादी दल वाले लोग तिलक और उसके सहयोगियों को कांग्रेस में सभी महत्वपूर्ण पदों से दूर रखना चाहते थे तथा कांग्रेस के इतिहास में यही एक ऐसे नेता थे जिन्होंने कांग्रेस का अध्यक्ष बनने का अवसर नहीं दिया गया। अब हम देखेंगे उग्रवाद के उदय के कारण causes of the rise of extremism Bankim Chandra Chatterjee जैसे लोगों ने कांग्रेस की नीतियों का विरोध किया था और कहा था कि कांग्रेस के लोग पदों के भूखे राजनीतिज्ञ हैं। अरविंद घोष ने भी उन्नीस सौ तिरानवे में एक लेख की श्रृंखला में यह कहा था कि कांग्रेस श्रमिक वर्ग से दूर है अराष्ट्रवादी है और पूर्णतः असफल रही और इसकी शासकों को अप्रसन्न करने के भय से स्पष्ट न कहने की नीति को कायरता की संज्ञा दी। इसके अनुसार कांग्रेस क्षय रोग से मरने ही वाली है। जिन तत्वों ने उग्रवाद के उदय हुआ, जिन तत्वों के कारण उग्रवाद का उदय हुआ, उनमें निम्नलिखित प्रमुख थे। पहला, अंग्रेज़ी राज्य की प्रकृति को ठीक ठाक समझना। आरंभिक काल के नेताओं ने अपने अंथक अध्ययन तथा लेखों द्वारा लोगों को भारत में अंग्रेज़ी राज्य के सच्चे स्वरूप को समझाने का प्रयत्न किया। उन्होंने आंकड़ों से यह सिद्ध किया कि अंग्रेज़ी राज्य तथा उसकी नीतियाँ ही भारत की दरिद्रता का मूल कारण है। दादा भाई नौरोजी से ने अंग्रेज़ी राज्य के शोषक नीतियों का अनावरण कर दिया और कहा कि यह राज्य भारत को दिन प्रतिदिन लूटने में रत है। इसी प्रकार Anand Charlu, R N Mudholkar, Dinshaw Wacha, Gopal Krishna Gokhale, Madan Mohan Malviya इत्यादि अन्य नेताओं ने अंग्रेज़ी राज्य के ढोल की पोल खोल दी और बताया कि इस राज्य का वास्तविक रूप केवल शोषक ही है। डॉक्टर रमेश चंद्र दत्त और जीबी जोशी ने अंग्रेज़ी भूमि कर व्यवस्था का ठीक ठीक मूल्यांकन किया। श्री सुरेंद्र नाथ बनर्जी ने यह स्पष्ट किया कि सेवाओं की भर्ती में अंग्रेज़ों की कथनी और करनी में बहुत अधिक अंतर है। कांग्रेस के दूसरे अधिवेशन में ही भारत की बढ़ती हुई दरिद्रता की ओर ध्यान आकर्षित किया गया और यह प्रस्ताव प्रत्येक वर्ष पारित किया जाता था। इसके लिए उन्होंने सैनिक और असैनिक पदों पर ऊँचे ऊँचे वेतन, गृह शासन के बढ़ते हुए व्यय, भेदभावपूर्ण आयात तथा निर्यात की नीति और दूरदर्शी भूमि कर की नीति, भारत के औद्योगिकरण के प्रति उदासीनता और भारतीयों को अच्छे पदों और सेवाओं से वंचित रखना इत्यादि तथ्यों को उत्तरदायी ठहराया। रानाडे की essay in Indian economics, Dadabhai Naoroji की Indian poverty and un British rule in India और आर सी दत्ता की इकोनॉमिक हिस्ट्री ऑफ़ इंडिया इत्यादि पुस्तकों ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। नई पीढ़ी के नेताओं ने इन्हीं पुस्तकों से तथ्य लेकर अंग्रेज़ी राज्य की आलोचना की। दूसरा, बढ़ते हुए पश्चिमीकरण के विरुद्ध प्रतिक्रिया।
इस नवीन नेता पीढ़ी ने बढ़ते हुए पश्चिमीकरण पर गहरी चिंता व्यक्त की। भारतीय जीवन, चिंतन और राजनीति में पश्चिम का प्रभाव बढ़ रहा था। भारतीय संस्कृति का प्रभाव कम हो रहा था। इन लोगों का बौद्धिक और भावनात्मक, भावात्मक प्रेरणा का स्रोत भारत था और उन्होंने भारतीय इतिहास के वीरों की गाथाओं से प्रेरणा ली। बंकिम चंद्र, विवेकानंद और स्वामी दयानंद के लेखों ने उनको प्रभावित किया। बंकिम चंद्र ने अठारह सौ छियासी में लिखे कृष्ण चरित्र भाग प्रथम में भारत के उस जैसे परम पुरुष के नेतृत्व में भारत की एकता का स्वप्न देखे। उन्होंने श्री कृष्ण को एक वीर योद्धा, एक चतुर नीतिज्ञ और एक सफल साम्राज्य निर्माता के रूप में देखा। विवेकानंद ने भारतीय वेदांत से संसार को चकाचौंध कर दिया और अपनी प्राचीन परंपराओं तथा विरासत में एक नई आस्था उत्पन्न की तथा एक नया आत्मविश्वास जगाया। स्वामी दयानंद ने पश्चिमी विशिष्टता की पोल खोल दी। उन्होंने वैदिक संस्कृति का वह रूप दर्शाया जो समय, उस समय तक प्राय अनदेखा किया जाता था। उन्होंने बताया कि जिस समय यूरोपवासी असभ्यता तथा अज्ञान के गढ़ों में घिरे थे, वैदिक काल में भारत में एक उच्च सभ्यता, संस्कृति, दर्शन और धर्म का विकास हो रहा था और इस प्रकार उन्होंने एक नए आत्मविश्वास को जगाया और श्वेत जातियों की काली अथवा ब्राउन जातियों की वरिष्ठता की भावना को चुनौती दी। उनका राजनीतिक संदेश था, भारत भारतीयों के लिए है। तीसरा, कांग्रेस की उपलब्धियों से असंतोष। कांग्रेस के पहले 15-20 वर्षों की उपलब्धियों से तरुण लोग संतुष्ट नहीं थे। उनका अंग्रेज़ों की न्यायप्रियता तथा बराबरी की भावना पर कोई विश्वास नहीं रह गया था। वे लोग शांतिमय और संवैधानिक ढंगों के आलोचक बन गए थे और वे समझते थे कि याचना, प्रार्थना तथा प्रतिवाद करने की नीति से कुछ भी नहीं मिलने वाला। उन्होंने यूरोपीय साम्राज्यवाद को समाप्त करने के लिए यूरोपीय ढंग को ही अपनाने पर बल दिया। 1905 में लाला लाजपत राय ने इंग्लैंड से लौटने पर अपने देशवासियों को बतलाया कि इंग्लैंड अंग्रेज़ी प्रजा तंत्र अपनी ही समस्याओं में इतना उलझा हुआ है कि उनके पास हमारी समस्याओं के लिए कोई समय नहीं। वहाँ के समाचार पत्र हमारा पक्ष प्रस्तुत नहीं करेंगे और वहाँ किसी को अपनी बात सुनाने का अवसर प्राप्त करना बहुत कठिन है। उन्होंने कहा कि यदि आप स्वतंत्रता चाहते हैं तो स्वयं कार्य करना पड़ेगा और अपनी तत्परता से स्पष्ट प्रमाण देने होंगे। कांग्रेस का तरुण दल, जिसे राष्ट्रवादी उग्रवादी भी कहते थे, पुरानी पीढ़ी से पूर्णतया अप्रसन्न था। उसके अनुसार कांग्रेस का राजनीतिक धर्म केवल क्राउन के प्रति राजभक्ति प्रकट करना, उद्देश्य केवल अपने लिए प्रांतीय अथवा केंद्रीय विधान परिषदों की सदस्यता प्राप्त करना और कार्यक्रम केवल अत्यधिक भाषण देना और प्रत्येक वर्ष के दिसंबर मास में कांग्रेस के अधिवेशन में उपस्थित होना था। उन पर यह दोष लगाया गया कि वे केवल मध्यम वर्गीय बुद्धिजीवियों के लिए काम करते हैं और कांग्रेस की सदस्यता इन मध्यम वर्गीय लोगों तक ही सीमित है। उन्हें भय है कि यदि जनसाधारण इस आंदोलन में आ गए तो उनका नेतृत्व समाप्त हो जाएगा। अतः उदारवादी दलों, दल वालों को देशभक्ति के नाम पर व्यापार करने का दोषी ठहराया। तिलक ने कांग्रेस को चापलूसों का सम्मेलन और कांग्रेस के अधिवेशनों को छुट्टियों का मनोरंजन बतलाया और लाला लाजपत राय ने कांग्रेस सम्मेलनों को शिक्षित भारतीयों का वार्षिक राष्ट्रीय मेला। दोनों ही कांग्रेस कार्यों के कड़े आलोचक थे। तिलक ने तो यहाँ तक कहा कि यदि हम वर्ष में एक बार मेढक की भांति तर्राएँगे तो हमें कुछ नहीं मिलेगा। चौथा पॉइंट है आपका, भारत की बिगड़ती हुई आर्थिक स्थिति। 19वीं शताब्दी के अंतिम वर्षों में भारत की बिगड़ती हुई आर्थिक स्थिति ने भारतीय राष्ट्रीय प्रक्रिया में उग्रवाद के उदय में विशेष योगदान किया। अठारह सौ छियानवे संतानवे और अठारह सौ निन्यानवे उन्नीस सौ में के भीषण अकाल और महाराष्ट्र की प्लेग से लाखों लोगों की मृत्युग्रस्त हो गए। सरकारी सहायता कार्य बहुत थोड़ा था और बहुत धीरे धीरे होता था और व्यवस्था भी ठीक नहीं थी। तिलक ने सरकारी अधिकारी, तिलक के अनुसार सरकारी अधिकारी कठोर और भ्रष्ट थे और सहायक के स्थान पर अधिक हानिकारक थे। उन्होंने तो यहाँ तक कहा कि प्लेग हमारे लिए सरकारी प्रयत्नों से कम निर्दयी है। दक्कन में दंगे हो गए, सरकार ने लोकमत तथा दंगों को दबाने का प्रयत्न किया। जनता ने अकालों को भी सरकार की नीतियों का ही परिणाम बताया। 1903 में कांग्रेस के अध्यक्षीय भाषण में लाल मोहन घोष ने 1902 के दरबार का उल्लेख यूँ किया, एक सरकार का निर्धन जनता पर भारी कर लगाकर एक बड़े भारी समारोह को मनाना, जिसमें आतिशबाजी और भव्य दृश्यों पर रुपया व्यय किया जाए, जबकि लाखों लोग भूखे से मर रहे हैं, इससे अधिक हृदयहीनता कुछ नहीं हो सकती। पांचवा पॉइंट है समकालीन अंतर्राष्ट्रीय प्रभाव। विदेशों में हुई घटनाओं ने तरुण लोगों को अत्यधिक प्रभाव हुआ। भारतीयों के साथ अंग्रेजी उपनिवेशों में, विशेषकर दक्षिण अफ्रीका में हुए दुर्व्यवहार से अंग्रेज विरोधी भावनाएँ जाग उठी। इसके अतिरिक्त मिस्र, ईरान, तुर्की और रूस में राष्ट्रवादी आंदोलनों का प्रभाव हुआ। इथोपिया का इटली को परास्त करना तथा जापान की रूस पर विजय तथा भारतीय राष्ट्रवादियों पर अत्यधिक प्रभाव हुआ।
यूरोप की अजयता का जादू टूट चुका था। छठा, कर्जन की प्रतिक्रियावादी नीति। कर्जन ने भारत में सात वर्षों, सेवन, सात वर्षों का शासन शिष्टमंडलों, भूलों तथा आयोगों के लिए प्रसिद्ध था, जिसकी भारतीय मन पर कड़ी प्रतिक्रिया हुई। कर्जन ने भारत को एक राष्ट्र नहीं माना और कांग्रेस के सभी कार्यों केवल मन के उद्गार निकालना ही माना। उसकी दृष्टि में भारतीय चरित्र का मूल्य बहुत कम था। वह उन्हें झूठे और मक्कार ही मानता था। उसने कलकत्ता विश्वविद्यालय के दीक्षांत समारोह में बोलते हुए कहा था कि सत्य का मान पश्चिम में अधिक था और पूर्व में ऐसा बहुत समय के पश्चात हुआ। उन्होंने उसके बहुत से अधिनियमों में जातीय श्रेष्ठता की भावना झलकती थी और 1902 का दिल्ली दरबार बहुत अखरा, विशेषकर इसलिए कि देश कभी अकाल के प्रभाव से पूर्ण रूप से संभल भी नहीं पाया था। सातवां है बंगाल का विभाजन। संभवतः कर्जन का सबसे घृणित कार्य बंगाल को दो भागों, बंगाल अथवा पूर्वी बंगाल और आसाम में विभाजित करना था। 1905 में यह कार्य बंगाल और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कड़े विरोध की उपेक्षा करके किया गया। इससे यह सिद्ध हो गया कि कर्जन तथा लंदन स्थित गृह सरकार भारत के लोकमत की किसी प्रकार अवहेलना, किस प्रकार अवहेलना करते थे। यह स्पष्ट था कि बंटवारा धर्म के नाम पर किया गया और हिंदू मुस्लिम द्वेष को कुरेदने का प्रयत्न था। अब यह स्पष्ट था कि याचना तथा प्रतिरोध प्रकट करने से कुछ नहीं होने वाला है। अब हम कारणों के बाद उग्रवादी दलों का उद्देश्य तथा ढंग देखेंगे। भारतीय राजनीति में यह नया दौर दो रूपों में प्रकट हुआ। कांग्रेस के भीतर उग्रवादी दल का उदय, दूसरा देश में आतंकवादी एवं क्रांतिकारी दल का उदय। चार प्रमुख कांग्रेसी नेता लोकमान्य तिलक, विपिन चंद्र पाल, अरविंद घोष और लाला लाजपत राय ने इस नए दल की नीतियों की परिभाषित की, इनकी अभिलाषाओं को व्यक्त किया और इनके कार्यों का मार्गदर्शन किया। तिलक ने यह कहकर कि स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूँगा, इन लोगों को एक नारा दिया। उन्होंने कहा था, स्वराज अथवा स्वशासन स्वधर्म के लिए आवश्यक है। स्वराज के बिना कोई सामाजिक सुधार नहीं हो सकते, ना ही कोई औद्योगिक प्रगति, ना कोई उपयोगी शिक्षा और ना ही राष्ट्रीय जीवन की परिपूर्णता। यही हम चाहते हैं और इसी के लिए ईश्वर ने मुझे इस संसार में भेजा है। विपिन चंद्रपाल ने इस दल की मांगों को इन शब्दों में व्याख्या की। देश में नया सुधार नहीं, अपितु पुनर्गठन की आवश्यकता है। इंग्लैंड को भारतीय सरकार की नीति निर्माण का अधिकार छोड़ देना चाहिए और एक विदेशी सरकार को जो कानून चाहे बना सकने का अथवा अपनी इच्छा से जैसा चाहे शासन करे, यह अधिकार त्याग देना चाहिए। उन्हें अपनी इच्छा से कर लगाने और अपनी इच्छा से धन को व्यय करने का अधिकार भी छोड़ना होगा। अरविंद घोष स्वराज को भारत की प्राचीन जीवन की आधुनिक परिस्थितियों में परिपूर्ण होना और राष्ट्रीय गौरव का सतयुग मानते थे, जिसमें भारत पुनः एक गुरु और मार्गदर्शक के रूप में अपनी भूमिका निभाए। लोगों की आत्ममुक्ति हो ताकि राजनीतिक जीवन में वेदांत के आदर्श प्राप्त किए जा सके। यही भारत के लिए सच्चा स्वराज होगा। उनके अनुसार राजनीतिक स्वतंत्रता एक राष्ट्र का जीवन श्वास है। बिना राजनीतिक स्वतंत्रता के सामाजिक तथा शैक्षणिक सुधार, औद्योगिक प्रसार, एक जाति की नैतिक उन्नति इत्यादि की बातें सोचना मूर्खतापूर्ण, मूर्खता की चरम सीमा है। लाला लाजपत राय के अनुसार जैसे दास की आत्मा नहीं होती, उसी प्रकार दास जाति से के कोई आत्मा नहीं होती और आत्मा के बिना मनुष्य केवल पशु है। इसलिए देश के लिए स्वराज परम आवश्यक है और सुधार अथवा उत्तम राज्य इसके विकल्प नहीं हो सकते। यह स्मरण रहे कि राष्ट्रवादियों के लिए स्वराज का अर्थ विदेशी नियंत्रण से पूर्ण स्वतंत्रता था, जिसमें अपने राष्ट्र की नीतियों का प्रबंधन में पूर्णतः स्वतंत्रता हो। उदारी, उदारवादी दल के लिए स्वराज का अर्थ साम्राज्य के अंदर औपनिवेशिक स्वशासन था। दोनों दलों के मार्ग और ढंग अलग अलग थे। उदारवादी दल संवैधानिक आंदोलन में, अंग्रेज़ों की न्यायप्रियता में, वार्षिक सम्मेलनों में भाषण देने में, प्रस्ताव पारित करने में और इंग्लैंड को शिष्टमंडल भेजने में विश्वास करता था। उग्रवादी दल इन सभी तत्वों में विश्वास नहीं करते थे। ये लोग अहिंसात्मक प्रतिरोध में, सामूहिक आंदोलन में आत्मबलिदान के लिए दृढ़ निश्चय में विश्वास करते थे। इन नेताओं ने स्वतंत्रता की तीव्र इच्छा तथा आत्मबलिदान के लिए प्रस्तुत रहने की भावना उत्पन्न करने का प्रयत्न किया। उन्होंने जनता के मन में शासकों की अदम्य शक्ति का भय निकालने का प्रयत्न किया और अपने आप में विश्वास उत्पन्न किया। बीसी पॉल ने इनकी नीति का इन शब्दों में वर्णन किया है, क्योंकि भारतीय लोग चालाक नहीं थे, अतएव उन्होंने अपने शासकों के शब्दों पर विश्वास कर लिया। उन्हें यह कहा गया था कि भारतीय लोग अपने कामकाज को स्वयं चलाने में समर्थ नहीं है। उन्हें यह कहा गया कि लोग निशक्त हैं और सरकार शक्तिशाली। उन्हें यह कहा गया था कि भारत मानवता के निम्न स्तर पर है और अंग्रेज़ इन अर्ध बर्बर लोगों के सभ्य बनाने आए हैं। इन राष्ट्रवादी लोगों ने इन सभी कपटों का भांडाफोड़ किया।
उन्होंने इस जादू के उल्टे पलटे मंत्र पाठ करने आरंभ कर दिए और लोग जाग उठे और उन्हें अपनी शक्ति का आभास हो आया और अपनी संस्कृति में नया विश्वास उत्पन्न हो गया। उग्रवादियों के कार्यक्रम। उग्रवादियों ने विदेशी माल के बहिष्कार और स्वदेशी माल अंगीकार करने को कहा। इसके अतिरिक्त राष्ट्रीय शिक्षा और सत्याग्रह पर भी बल दिया। विदेशी माल के बहिष्कार और स्वदेशी माल के प्रयोग में भारतीय उद्योगों को प्रोत्साहन और भारतीयों को कार्य और तथा सेवाओं का अवसर मिलने थे। लाला लाजपत राय के अनुसार स्वदेशी के प्रचार से अंग्रेज़ों को वित्तीय हानि होगी और बंगाल का विभाजन रद्द करने के लिए दबाव डाला जाएगा। शीघ्र ही यह अनुभव किया गया कि यह विदेशी शोषण के विरुद्ध तथा राजनीतिक आंदोलन के लिए एक शक्तिशाली हथियार है। लोगों से अधिक आंदोलन के लिए समर्थन प्राप्त करना अधिक सरल था। यह भी विचार था कि नए भारतीय उद्योगपति जिनको इस स्वदेशी के प्रचार से लाभ होगा, वे कांग्रेस के लिए धन भी देंगे। जैसे लाला लाजपत राय ने कहा कि हम लोगों ने राजनिवास के मुख मोड़कर निर्धनों की झोपड़ियों की ओर कर लिया। यह है कि इस बहिष्कार आंदोलन की मनोवृत्ति, नीति और आत्मिक महत्व। सरकार नियंत्रित शिक्षा संस्थानों के स्थान पर एक राष्ट्रीय शिक्षा योजना बनाई गई। उग्रवादी दल की योजना भी थी कि विद्यार्थियों को देश सेवा में, सॉरी, विद्यार्थियों को यह कहा गया कि विद्यार्थियों की देश सेवा में लगाया जाए। जब सरकार ने विद्यार्थियों के विरुद्ध अनुशंसित कार्यवाही करने की धमकी दी तो विद्यार्थियों को यह कहा गया कि वे इन विश्वविद्यालयों को छोड़ दे। सर गुरुदास बनर्जी ने बंगाल के राष्ट्रीय शिक्षा परिषद बनाई। मद्रास में पछैपा पचेप्पा राष्ट्रीय कॉलेज स्थापित किया गया। पंजाब में डीएवी आंदोलन ने ज़ोर पकड़ा। तिलक ने असहयोग का सुझाव दिया। उसने कहा कि आप स्वयं ही इस प्रशासनिक मशीन की निर्विघ्नता से चलने में सहायता देते हैं। यद्यपि आप दलित तथा तिरस्कृत हैं, परंतु फिर भी आपकी अपनी उस शक्ति का बोध होना चाहिए, जिससे आप यदि चाहें तो प्रशासन को ठप कर सकते हैं। उग्रवादियों ने सरकारी संगठन को भी, सहकारी संगठनों को भी बढ़ावा दिया। ग्राम में सफ़ाई, प्रतिबंधक, पुलिस कार्य, मेले का आयोजन इत्यादि के लिए स्वयंसेवी सभाएँ स्थापित की गई। दीवानी मामलों तथा अहस्तक्षेप झगड़ों को सुलझाने के लिए पंच निर्णय समिति बनाई गई। इस सरकारी आंदोलन का उद्देश्य विपिन चंद्र पाल ने इन शब्दों में दिया। सहकारी संस्थाओं की सहायता से संयुक्त भलाई के लिए जनता में एक शक्तिशाली नागरिक भावना को जागृत जगाना और इस प्रकार शनै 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 स्वतंत्र नागरिकों के लंबे, अधिक लंबे और भारी उत्तरदायित्व के लिए प्रशिक्षण देना और फिर समस्त देश में सक्रिय राजनीतिक संस्थाएँ स्थापित करना है, जिससे कि नेता जनता से सीधे संपर्क में आ सके और समय समय पर संगठित लोकमत से सरकार पर दबाव डाला जा सके, ताकि जनसाधारण के अधिकारों का शनै शनै प्रसार हो। अब हम उग्रवाद का मूल्यांकन करते हैं। उग्रवादी विचार और राजनीति के मूल्यांकन में हमें यह नहीं भूलना चाहिए कि यह एक सुसंगठित राजनीतिक दर्शन नहीं था। इसके समर्थकों में सक्रिय क्रांतिकारी से लेकर गुप्त समर्थक तक सम्मिलित थे। ऐसे लोग भी थे जो आतंकवाद के विरुद्ध भी थे। इसी प्रकार इस दर्शन के सभी प्रमुख नेता अरविंद, तिलक, पाल तथा लाला लाजपत राय सभी अपने राजनीतिक आदर्शों तथा कार्यप्रणाली में भिन्न थे। यही नहीं, नेताओं के अपने विचार भी समय के अनुसार बदलते रहे। उदाहरण के रूप में तिलक का स्वराज एक प्रकार का स्वशासन था, परंतु अरविंद का स्वराज अंग्रेज़ों के नियंत्रण से पूर्णतः स्वतंत्र था। इसी प्रकार तिलक के विचार आयु के साथ बदलते चले गए और वह सरकार से सहयोग करने में सहमत हो गए थे। उग्रवादी नेता प्रजातंत्र, संविधान और प्रगति की बात करते थे और यह भी चाहते थे कि राष्ट्रीय आंदोलन का सामाजिक आधार अधिक बड़ा हो जाए। वे प्राय नगरवासी निम्न मध्यम वर्ग के लोगों, लोग थे और चाहते थे कि कांग्रेस का संदेश जनता तक पहुँचे। इन लोगों ने समाचार पत्र निकाले और अपना संदेश अधिक बड़े वर्ग तक पहुँचाया। ये लोग भारत में अंग्रेज़ों की भूमिका को भली भांति समझते थे और यह चाहते थे कि भारतीयों को भारत के प्रशासन में अधिक भाग मिले और अंग्रेज़ों द्वारा भारत का शोषण बंद हो। वे यह भी अनुभव करते थे कि अंग्रेज़ों का भारत छोड़ना किसी न किसी प्रकार की प्रत्यक्ष क्रिया के और दबाव के बिना संभव नहीं। अतएव सहयोग के स्थान पर असहयोग और सरकार की अन्यायपूर्ण नीतियों के विरुद्ध प्रतिरोध की नीति को अपनाना, अपनाया गया। अतएव इन लोगों ने जनता को असहयोग, अहिंसात्मक प्रतिरोध, सामूहिक आंदोलन, आत्मनिर्भरता और दुख सहने का नया पाठ पढ़ाया। इन लोगों ने देशभक्ति को विद्या विनोद से परिवर्तित कर देश सेवा तथा दुख सहना बना दिया। इस नीति का लाभ भी हुआ। 1911 में बंगाल का विभाजन रद्द कर दिया गया। इससे इन राष्ट्रवादियों में एक नवीन आत्मविश्वास उत्पन्न हुआ।
स्वराज का उद्देश्य मार्ले ने तो पूरा नहीं किया, परंतु अब यह क्रांतिकारी मांग नहीं रह गई और प्रथम विश्व युद्ध में सरकार ने यह घोषणा की कि भारत संवैधानिक सुधारों, स्वशासन की उद्देश्य संस्थाएँ स्थापित करना है। इस प्रकार से हमने देखा उग्रवादियों का, कांग्रेस में उग्रवाद का प्रवेश। तो यह विषय हमारे लिए यहीं समाप्त होता है। आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद।